2002 गुजरात फसाद के मामले में उस वक्त रियासत के वज़ीर आला नरेंद्र मोदी और दीगर को एसआईटी के जरिए दी गई क्लीन चिट को चैलेंज देने वाली अर्जी पर supreme court में समाअत हुई। फसाद के दौरान साजिश का इल्जाम लगाने वाली साबिक कांग्रेस रुकन पार्लियामेंट एहसान जाफरी की बीवी zakia jafri के वकील Kapil Sibal ने supreme court में कहा कि इस मामले में कानून की धज्जियां उड़ाई गई हैं। Zakia jafri ने कोर्ट में कहा कि तफ्तीशकारों ने उस वक्त के लेफ्टिनेंट जनरल ज़मीरुद्दीन शाह का बयान रिकॉर्ड नहीं किया, जिन्होंने रियासत में अमन बहाल करने वाले फौजी दस्ते की क़यादत की थी, ताकि ये मालूम किया जा सके कि फोर्सेस को फौरी रसाई दी गई थी या नहीं। ख्याल रहे कि गुजरात हाई कोर्ट ने एक साल पहले zakia jafri की अर्जी को खारिज कर दिया था, जिसमें उन्होंने 2002 में हुए फसादात के ताल्लुक से उस वक्त के वज़ीर आला नरेंद्र मोदी और दीगर को एसआईटी के जरिए दी गई क्लीन चिट को बरकरार रखने की जिली अदालत के फैसले को चैलेंज किया था।